Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 20 डे सीरीज़ में डे 2 के, यानी कि एक पार्ट हमने इसका डिस्कस कर लिया है, ये सेकंड पार्ट है और कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट रह गए हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए, बहुत बेसिक से हम यहाँ पर बात करेंगे। आप सबको पता होगा कि सबसे ओल्ड वेदा कौन सा है, सबसे ओल्ड वेद कौन सा है, तो वो है हमारा ऋग्वेद। ये एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, ये सोचिए कि ये सबसे सिंपल क्वेश्चन है और एग्जाम में हर बार आएगा, ठीक है। ओल्ड वेद वेदा है, ऋग्वेद है, सॉरी। अब देखिए इसमें कुछ और चीजें हैं जो पूछी जाती हैं, जैसे कि इसमें मंडल कितने हैं, तो टोटल इसमें 10 मंडल हैं। सूत्र की बात पूछी जाती है इसमें कि टोटल कितने सूत्र हैं, तो 1028 सूत्र हैं, ठीक है। और ऋचाएं की बात करें, इसमें ऋचाएं पूछी जाती हैं, ऋचाएं कितनी हैं, तो वो हैं 10,462 ऋचा, ठीक है। यानी कि 10 मंडल, सूत्र 1028 और ऋचाएं 10,462, ठीक है। और एक और चीज है, ये याद रखिए, इसमें ऋग्वेद के अंदर वामन अवतार का उल्लेख किया गया है, ठीक है। अब देखिए इसमें कुछ मंडल्स हैं जो हर बार पूछे जाते हैं, जैसे कि थर्ड मंडल, ऋग्वेद के अंदर जो थर्ड मंडल है वो क्या है, तो इसमें गायत्री मंत्र के बारे में बताया गया है और विश्वामित्र सूर्य देवता ने सावित्री को ये कुछ पंक्ति इसमें समर्पित की थी गायत्री मंत्र की, ठीक है। सेकंड पूछा जाता है नौवा मंडल, नाइन्थ मंडल किससे रिलेटेड है, तो इसके अंदर जो देवता सोम हैं उनके बारे में बताया गया है नाइन्थ मंडल में। आठ मंडल यानी कि एट्थ मंडल जो है वो भी पूछा जाता है आपके एग्जाम में, तो इसमें हाथों से लिखी रचना को खिल कहा गया है। इस मंडल के अंदर ये पूछा जा सकता है आपसे कि हाथों से लिखी रचनाओं को क्या बोला जाता है, तो वो उसको बोला जाता है खिल, और ये हमारी एट्थ मंडल में बताई गई है। फिर है दसवां मंडल, दसवें मंडल में क्या बताया गया है, तो दसवें मंडल में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र के बारे में बताया गया है। एक और क्वेश्चन इसमें ऋग्वेद में पूछा जाता है कि ऋग्वेद में सबसे ज्यादा उल्लेख किसके बारे में किया गया, तो सबसे ज्यादा उल्लेख किया गया है भगवान इंद्र के बारे में, ठीक है। इनके लिए 250 श्लोक हैं जो इसके अंतर्गत बताए गए हैं। और ये भी पूछा जाता है जो ऋग्वेद को पढ़ने वाले होते हैं उनको क्या बोला जाता है, तो ऋग्वेद के पढ़ने वाले को बोला जाता है ध्योता, ठीक है। और यजुर्वेद को पढ़ने वाले को बोला जाता है अध्वर्यु, अध्वर्यु, ठीक है। और यजुर्वेद जो है इसमें पूजा पाठ की विधि के बारे में बताया गया है, गद्य पद्य का वर्णन किया गया है। सामवेद की बात करें तो याद रखिए सामवेद में हमारे संगीत के बारे में बताया गया है, ठीक है। मंत्र उच्चारण पढ़ने वाले को, अब सामवेद के अंदर जो मंत्र उच्चारण है उसको पढ़ने वाले पढ़ने वाले को उदात्त बोला जाता है, ठीक है।
और ये याद रखिए इसके अंदर अंतर्गत एक फेमस पुस्तक है नाट्यशास्त्र, जो कि संगीत से रिलेटेड है, वो हमारी किसने कही है? भरत मुनि ने। नाट्यशास्त्र किसकी पुस्तक है? भरत मुनि की। और ये भी पूछा जाता है कि भारतीय संगीत का जनक किसे कहते हैं, तो भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है सामवेद को, ठीक है। अब आते हैं अथर्ववेद पे। तो अथर्ववेद की रचना किसने की थी, ये नोट कर लीजिए आपको, या फिर पता भी होगा। अथर्ववेद की रचना की थी अथर्वा ऋषि ने। इसमें 731 मंत्र हैं, ठीक है, और 6000 इसमें पद हैं, ठीक है। और अथर्व, अथर्ववेद जो है इसमें क्या क्या बताया गया है, इसमें कन्या के जन्म की बुराई की गई है, ठीक है, ठीक है, अथर्ववेद के अंदर। और आप एक और चीज इसमें याद रखिए, ये पूछा जाता है कि मैत्री संहिता जो है, क्या मैत्री संहिता, मैत्री संहिता में कौन सी तीन बुराई बताई गई है? तो देखिए मैत्री संहिता के अंदर एक बताया गया है जुआ, दूसरा बताया गया है शराब, तीसरा बताया गया है स्त्री। इन तीन बुराइयों के बारे में बताया गया है, यानी कि जुआ, शराब और स्त्री, ठीक है, ये तीन बुराइयां बताई गई हैं। और अथर्ववेद के अंदर जो हाँ, अंधविश्वास होता है, यानी कि जादू टोना जो होता है, उसके बारे में यहाँ पर बढ़ चढ़कर बताया गया है, ठीक है। और एक और चीज याद रखिए, जो वेद हैं उनको अच्छे से पढ़ने के लिए, यानी कि वेदों को पहले पढ़ा नहीं जा सकता था, तो उनको पढ़ने के लिए छह वेदांग बनाए गए। क्या बनाए गए? छह वेदांग। अब वो छह वेदांग कौन कौन से हैं तो नोट कर लीजिए। कल्प, व्याकरण, ज्योतिष, शिक्षा, छंद, निरुक्त। क्या है? कल्प, व्याकरण, ज्योतिष, शिक्षा, छंद और निरुक्त, ठीक है। अब आते हैं हम अपने पुराण पे। पुराण से भी बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। टोटल हमारे कितने पुराण हैं? 18 पुराण हैं, ठीक है। और ये याद रखिए जो पुराणों की रचना है वो किसने की? लोमहर्ष उग्र श्रवा ने पुराणों की रचना की थी, ठीक है। अम, ऐसे पांच पुराण हैं जिनमें राजाओं के वंशों के बारे में बताया गया है। पांच पुराण के अंदर राजाओं, जो भी राजा थे उनके वंश के बारे में बताया गया है। जैसे कि मत्स्य पुराण, मत्स्य पुराण में आद्र सातवाहन का वंश के बारे में बताया गया है। वायु पुराण में गुप्त वंश के बारे में बताया गया है। विष्णु पुराण में मौर्य वंश के बारे में बताया गया है। अब ये पूछा जाता है कि सबसे पुराना यानी कि ओल्ड, सबसे ओल्ड और ऑथेंटिक पुराण जो है वो कौन सा है, तो उसे नोट कर लीजिए, वो है हमारा मत्स्य पुराण, ठीक है। और वेदों में महिला और शूद्र को पढ़ना अलाउ नहीं था, यानी कि वेद जो थे इस वेदों को ना तो महिला पढ़ सकती थी ना ही शूद्र पढ़ सकते थे। लेकिन जो पुराण हैं, पुराणों के लिए ये कहा गया था तो महिला और शूद्र सिर्फ सुन सकती हैं, पढ़ ये वो भी नहीं सकती, यानी कि वेदों को ना सुन सकते ना पढ़ सकती हैं महिला और शूद्र। लेकिन पुराणों को सिर्फ वे महिला और जो शूद्र होते हैं वो सुन सकते हैं, इसको पढ़ भी नहीं सकते, ठीक है, ये उनको अधिकार नहीं था, ये इसमें बताया गया है। अब देखिए मैत्रेयी संहिता, मैत्रेयी संहिता में मैंने आपको तीन बुराई बता दी, कौन कौन सी थी? शराब, जुआ और स्त्री। इसको याद रखिए, बहुत घुमा फिरा के पूछी जाती हैं। अब ये बताइए महिलाओं को अर्धांगिनी कहाँ कहा गया है, ये पूछा जाता है, तो ये बताया गया है शतपथ ब्राह्मण में। शतपथ ब्राह्मण में महिलाओं को अर्धांगिनी कहा गया है। और मनुस्मृति पूछी जाती है, मनुस्मृति जो है वो किसके द्वारा रचित है, तो ये मनु द्वारा रचित है। और जो मनुस्मृति है उससे क्या लिया गया है, तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो मनुस्मृति से लिया गया है, ठीक है। अब इसके अलावा और क्या पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में? ओके, जातक ये बताएं, जातक कथाएं जो आपने सुनी होंगी, इसमें क्या बताया गया है, तो इसमें भगवान बुद्ध के बचपन के बारे में बताया गया है। किसके? भगवान बुद्ध के बचपन के बारे में बताया गया है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, देखिए अब जो दो तरह के हमारे साहित्य थे, आगम एंड पूरम, ठीक है। जैन धर्म में दो तरह के साहित्यों के बारे में बताया गया है, आगम और पूरम, ठीक है। अब ये बताइए सूत्र की बात कौन करता है, तो सूत्र की बात की गई है कल्प सूत्र के अंदर। किसके अंदर? कल्प सूत्र के अंदर। और ये बताइए भगवती सूत्र क्या है, आपने सुना होगा नाम, जल्दी से कमेंट करिए भगवती सूत्र। देखिए भगवती सूत्र एक बुक है, इसके अंदर भगवान महावीर जैन की बायोग्राफी लिखी हुई है, यानी कि भगवान जो महावीर जैन थे उनकी बायोग्राफी है भगवती सूत्र। अर्थशास्त्र आपको पता ही होगी, चाणक्य की है और उनको कौटिल्य और के नाम से भी जाना जाता है। अब ये बताइए जो चाणक्य है वो कौन थे, तो वो ये पूछा जाता है कौन थे, तो ये थे तक्षशिला यूनिवर्सिटी का आपने नाम सुना होगा, वहां पे प्रोफेसर थे, ठीक है, हो गया। अब नेक्स्ट आते हैं, आपको वो सब तो पता ही होगा, अर्थशास्त्र चाणक्य की है, इंडिका मेगस्थनीज की है, पाणिनि किसने लिखी, पाणिनि की क्या है अष्टाध्यायी, और मुद्रा राक्षस किसने लिखी है, तो वो है हमारी विशाख दत्त, ठीक है। इन सब बुक्स को बहुत अच्छे से पढ़िएगा, बहुत कॉमन है और एग्जाम में आपके बहुत पूछी जाती हैं। अब हम कुछ यहाँ पर माउंटेन की बात कर लें। देखिए आपको पता होगा हमारे इंडिया के अंदर जो माउंटेन है वो दो तरह के होते हैं, ठीक है। क्या, किस तरह के हैं? दो तरह के। पहला है हिमालय, सेकंड है पेनिसुलर।
पेनिसुलर हिमालयाज। अब देखिए हिमालय तो एक ही है, पेनिसुलर के अंदर हमारे सात और आते हैं। अब वो कौन-कौन से हैं, तो देखिए पहले है सतपुड़ा। आपको पता है सतपुड़ा की पहाड़ियां कहाँ पर हैं? बताइए जल्दी कमेंट करिए। सतपुड़ा की पहाड़ियां कहाँ पर हैं? एमपी में, ठीक है। अब इसका हाईएस्ट पॉइंट पूछा जाता है सतपुड़ा की पहाड़ी का, तो बताइए हाईएस्ट पॉइंट क्या है? धूपगढ़, धूपगढ़, ठीक है। और फिर आती है अरावली की पहाड़ियां। अरावली कहाँ पर है? राजस्थान में, ठीक है। और इसका हाईएस्ट पॉइंट कहा, क्या कहा जाता है? गुरु शिखर। ये बहुत पूछे जाते हैं हाईएस्ट पॉइंट, याद रखिएगा। फिर आता है हमारा वेस्टर्न घाट। वेस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट कहाँ पर है? ये केरला में पड़ता है। और इसका हाईएस्ट पॉइंट क्या है? अनाईमुड़ी। क्या है? अनाईमुड़ी। फिर आता है हमारा ईस्टर्न घाट। ये एक ईस्टर्न घाट कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। और इसका जो हाईएस्ट पॉइंट है वो है जिंदागढ़ा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, फिर है हमारा नीलगिरी। नीलगिरी की पहाड़ियाँ। नीलगिरी की पहाड़ियाँ हमारी कहाँ पड़ती हैं? तमिलनाडु के अंदर। और इसका जो हाईएस्ट पॉइंट है वो है हमारा डोडा बेटा, ठीक है। ये हो गई। और जो सेवन मैंने आपको बताई थी वो है इलामलाई, लेकिन इसका कोई हाईएस्ट पॉइंट नहीं है, बस ऐसे याद रखिए इलामलाई हमारे जो इलायची होती है उसके लिए फेमस है, ठीक है। अब देखिए आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो यंग फोल्ड माउंटेन्स हैं वो क्या होते हैं। तो यंग फोल्ड माउंटेन्स हमारे हिमालयस को कहा जाता है। इनकी संरचना देखिए कुछ इस तरह की होती है, इसको यंग फोल्ड माउंटेन इसलिए कहा जाता है, ठीक है। हमारे हिमालयस की संरचना इस तरह की है, ठीक है। ओल्डेस्ट अरावल, सबसे ओल्डेस्ट की बात करें हमारे माउंटेन में तो वो कौन सा आता है? अरावली की, जो कि हमारे राजस्थान में पड़ती है, ठीक है। कुछ और मैं बता देती हूँ आपको माउंटेन पासेस, जैसे कि शिपकिला और बारालच्चा, आपने सुना होगा नाम शिपकिला और बारालच्चा, ये हमारे हिमाचल प्रदेश में पड़ते हैं। बुर्जिल जोजिला हमारे कहाँ पड़ते हैं? जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। बॉमडिला ये हमारे अरुणाचल प्रदेश में पड़ते हैं। और पीर पंजाल जो मिडिल हिमालयाज में पड़ती हैं, उनकी माउंटेन इंपॉर्टेंट रेंज है। मिडिल हिमालयाज की इंपॉर्टेंट रेंज तीन है, नोट कर लीजिए। एक आता है हमारा पीर पंजाल, फिर आता है हमारा धौलाधर, फिर आता है थर्ड हमारा महाभारता। अब देखिए पीर पंचाल हमारा पड़ता है जम्मू एंड कश्मीर में, धौलागढ़ हमारा पड़ता है एचपी यानी हिमाचल प्रदेश में, और महाभारत हमारा पड़ता है नेपाल में। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट रेंजेस हैं मिडिल हिमालयाज की। भारत में अब ये भी पूछा जा सकता है कि सबसे ज़्यादा हिल स्टेशन जो हैं वो कहाँ पड़ते हैं, तो वो सबसे ज़्यादा हिल स्टेशन मिलते हैं हमें मिडिल हिमालयाज में। ठीक है, पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन। और बनिहाल पास पूछा जा सकता है, क्योंकि वहाँ पर सिर्फ एक ही पास है मिडिल हिमालयाज में, तो बनिहाल पास है वो भी हमारा क्या है, बनिहाल पास। ये हमारा बनिहाल पास कहाँ पड़ता है, ये पास जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। तो ये भी पूछा जा सकता है क्वेश्चंस कि जम्मू को श्रीनगर से जोड़ने वाला पास कौन सा है, तो वो है हमारा बनिहाल पास। ठीक है, यहाँ तक आपको सारी चीजें क्लियर हैं। ठीक है, नेक्स्ट मूव करते हैं। आपको मैंने ये सारी चीजें बता ही दी कि हाईएस्ट पॉइंट क्या है। ठीक है, अब देखिए थोड़ा सा हम अर्थ की पे आ जाते हैं, अर्थ के बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। आपको लेयर्स पता होंगी। देखिए हम इस लेयर पर रहते हैं, हम यहाँ रहते हैं, इसको क्या बोलते हैं, लिथोस्फेयर। ठीक है, अब इससे नीचे अगर हम जाएंगे थोड़ा नीचे तो हमारे यहाँ क्या मिलेगा, क्रस्ट। ये हो गया हमारा अपर क्रस्ट, इससे नीचे जाएंगे तो ये हो जाएगा लोअर क्रस्ट। ठीक है, उससे नीचे अगर हम जाएंगे तो हमें मिलेगा मेंटल। ठीक है, फिर इससे नीचे अगर हम और जाएंगे तो मिलेगी हमें आउटर कोर, और फिर और नीचे जाएंगे तो हमें मिलेगी इनर कोर। क्या है, सबसे पहले upper crust, lower crust, mantle, upper वो आउटर कोर और फिर इनर कोर। अब देखिए समझिए, ये हमारी यहाँ जहाँ हम रहते हैं, ये हम रहते हैं, इसे कहते हैं लिथोस्फेयर। ठीक है, लिथोस्फेयर। अब देखिए यहाँ पर जो पाया जाता है इसे कहते हैं सियाल, और यहाँ पाया जाता है सीमा। अभी मैं इसकी फुल फॉर्म बताती हूँ। देखिए सियाल का मतलब है एस आई से है हमारा सिलिका, ए एल से है एल्यूमिनियम, ये बहुत मात्रा में पाया जाता है। और ये है एस आई का मतलब सिलिका, एम ए से मतलब है मैग्नीशियम। यानी कि अपर क्रस्ट की बात करें तो वहाँ पे सियाल पाया जाता है और लोअर क्रस्ट की बात करें तो सीमा का है। ठीक है, यानी कि सिलिका और मैग्नीशियम। अब देखिए ये क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में बहुत, मैंने आपको जब प्रीवियस पेपर्स कराए थे उसमें भी मैंने आपको ये क्वेश्चन कराया था। जो लोअर क्रस्ट और मेंटल क्रस्ट को जो लेयर जोड़ती है इसको बोलते हैं हम क्या, मोहोविरिक डिसकंटिन्यूटी। क्या है, मोहोविरिक डिसकंटिन्यूटी। ठीक है, वहीं मेंटल और कोर, आउटर कोर को जो जोड़ती है उसको बोलते हैं गुटेनबर्ग डिसकंटिन्यूटी, ठीक है। और अगर आप बात करें इनकी, वो सारी चीज़ें चलो नहीं डिस्कस करते, वो नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आप इतना याद रखिए कि यहाँ पर आउटर कोर पर क्या होता है, हमारा टेम्परेचर ज़्यादा होता है और प्रेशर हमारा कम होता है, लेकिन इनर कोर पे टेम्परेचर भी हमारा ज़्यादा होगा, प्रेशर भी ज़्यादा होगा, ठीक है। और इनर कोर की बात करें तो इनर कोर पे क्या होते हैं, एन आई एफ ई, नाइफ मिलते हैं। नाइफ का मतलब है यहाँ पे एन आई से निकल, एफ ई से आयरन, ये बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपको एक छोटा सा ओवरव्यू मिल गया इसके बारे में, आपने वैसे पढ़ा होगा इसके बारे में बहुत। और सबसे ज़्यादा एटमॉस्फेयर में देखिए, ये क्वेश्चन भी आप लोगों ने टेलीग्राम पर भी पूछा था काफ़ी बार। एटमॉस्फेयर की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा एटमॉस्फेयर में हमारे क्या है, नाइट्रोजन, सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन है 78%, ठीक है। ऑक्सीजन की बात करें, ऑक्सीजन है 21%। उसके बाद आर्गन, कार्बन डाइऑक्साइड, नियॉन और अदर गैसेस आ जाते हैं, ठीक है। ये हो गया। अब इसके बाद हम बात करते हैं, आपको वो सारी चीज़ें तो पता होंगी आ, किस तरह से हमारी लेयर्स काम करती हैं एटमॉस्फेयर में। चलिए ठीक है, एक छोटा जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं, शायद आ, कुछ स्टूडेंट्स को ना पता हो। देखिए अभी मैंने आपको जब अर्थ की बताई थी तो मैंने बताया था लिथोस्फीयर ऐसी ये हमारी, अब हम एटमॉस्फेयर की बात करेंगे तब भी ये लेयर आएगी। ये है हमारी लिथोस्फीयर जहां हम रहते हैं। अब इससे हम थोड़ा ऊपर जाएंगे तो आएगी हमारी ट्रोपोस्फेयर, शॉर्ट में लिख देती हूँ ट्रोपोस्फेयर, ठीक है। फिर इससे ऊपर जाएंगे तो आएगी हमारी स्ट्रेटोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर के ऊपर जाएंगे तो आएगी हमारी मेसोस्फेयर, मेसोस्फेयर के ऊपर जाएंगे तो आएगी हमारी आइनोस्फेयर, और आइनोस्फेयर से भी ऊपर जाएंगे तो आएगी हमारी एक्सोस्फेयर, ठीक है। यानी कि लिथोस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, फिर है मेसोस्फेयर, आइनोस्फेयर और फिर हमारी आएगी एक्सोस्फेयर। अब देखिए जो हमारी ट्रोपोस्फेयर है, सीधे से बात करते हैं। देखिए अर्थ पर जितने भी फिनोमिना होते हैं, स्नोफॉल, रेनफॉल, थंडरफॉल, ये कहाँ होते हैं? ये सब हमारे यहाँ होंगे ट्रोपोस्फेयर में। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ रेनफॉल, स्टॉर्म, ये सब हमारी ट्रोपोस्फेयर में होती है। ट्रोपोस्फेयर की हाइट कितनी होती है? लगभग ये हमारे 12 किलोमीटर पे मिलती है हमें ये वाली लेयर ट्रोपोस्फेयर, ठीक है। और जो छोटे जो डोमेस्टिक एरोप्लेन होते हैं वो हमारे यहीं उड़ते हैं, यानी कि ट्रोपोस्फेयर पर उड़ते हैं। और अगर हम बड़े एरोप्लेन की बात करें जो लंबी दूरी के होते हैं वो हमारे स्ट्रेटोस्फेयर में उड़ते हैं, ठीक है। अब हमें ये बताइए, जो आपको पता होगा कि ओजोन लेयर है वो हमारी कहाँ मिलती है?
बताइए। ट्रोपोस्फीयर पर होगी हमारी ये ओजोन लेयर, ट्रोपोस्फीयर पे होती है और ये एक चाय की छलनी की तरह होती है जो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से अब पतली होती जा रही है। ये प्रोटेक्ट करती है जो सनलाइट आती है, सन की जो हार्मफुल रेज होती हैं उनको हमारे अर्थ पर आने से रोकती है, ठीक है। अब ये पतली होती जा रही है जिसका सबसे बड़ा कारण है सी एफ सी। नोट कर लीजिए, पूछा जाता है एक क्वेश्चन में, सी एफ सी सबसे बड़ा कारण है ओजोन लेयर को डिप्लीशन का। सी एफ सी की फुल फॉर्म है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। और ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन सबसे ज़्यादा किससे निकलती है, तो ये निकलती है हमारे एयर कंडीशनर और फ्रीज से, यानी कि रेफ्रिजरेटर से, ठीक है। तो ये हार्मफुल है, इसलिए ये कहा जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाइए, जिससे कि जो हम एयर कंडीशनर आप आजकल हर कोई यूज़ कर रहा है, हाँ, ऑफिस में भी बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, तो इससे क्या होता है, ये आपको अंदर तो बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर बनाते हैं, लेकिन बाहर उतने ही हार्मफुल होते हैं ये, ठीक है। तो इसीलिए ये कहा जाता है कि इस तरह की चीज़ें देखो अब यूज़ हो रही हैं तो इनको सुधारने का काम भी हम ही को करना है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने हैं जिससे कि हमारी ओजोन लेयर पे कोई भी ऐसा असर ना पड़े, ठीक है। ओजोन के बाद हमारी जो हाइट होती है वो इंक्रीज होती चली जाती है, यानी कि हाइट इंक्रीज होगी और हमारा टेम्परेचर भी बढ़ जाएगा। लेकिन सिर्फ एक ऐसी लेयर है, मैंने ये आपको यहीं बता दिया, ये एक ऐसी लेयर है जहां पर हाइट ज़्यादा लेकिन टेम्परेचर यहाँ क्या है कम, वो है हमारी मेसोस्फीयर। मेसोस्फीयर में हाइट ज़्यादा है, टेम्परेचर कम है, बाकी सब में हाइट ज़्यादा है, टेम्परेचर भी ज़्यादा है। ऐसा क्यों है? क्योंकि इसको कोल्डेस्ट लेयर भी बोला जाता है, सबसे ठंडी लेयर होती है। यहाँ पर तापमान की बात करें तो माइनस हंड्रेड डिग्री होता है, ठीक है, तापमान। पार्टिकल्स और आपने मीटियोर्स के बारे में सुना होता तो मीटियोर्स भी यहीं पर आकर जल जाते हैं, क्योंकि फ्रिक्शन से मीटियोर्स जब आते हैं तो यहाँ पर ठंडी लेयर पर जब उनका फ्रिक्शन होता है आकर इसके ऊपर गिरते हैं तो वो यहाँ पर आके बर्न आउट हो जाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कुछ और हम चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं, मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता देती हूँ। देखिए आपसे ये पूछा जाएगा यूएनओ के बारे में। यूएनओ के जो स्थायी सदस्य हैं, परमानेंट मेंबर जो हैं वो कितने हैं, तो वो है पार पाँच, और जो नॉन परमानेंट हैं वो है दस। अब वो पांच कौन कौन से हैं, तो ऐसे याद करिए A B C F R, ऐसे याद करिए A B C F R. A से अमेरिका, बी से क्या होगा ब्रिटेन, सी से चाइना, एफ से फ्रांस, आर से रशिया, ठीक है। ये पांच सदस्य हैं परमानेंट और दस इसके नॉन परमानेंट हैं, ठीक है।
सबसे ज्यादा अर्थक्वेक कहाँ आते हैं? सैन फ्रांसिस्को में आते हैं, ये याद रखिए। और अच्छा, अब हम पंचायत की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो पंचायत जो है वो हमारा एग्जाम्पल है पॉलिटिकल डिसेंट्रलाइजेशन का। एनडीसी याद कर लीजिए, एनडीसी की फुल फॉर्म पूछी जाती है एग्जाम में, तो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल है। सीडीपी की बात करें तो ये है हमारे कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, ठीक है। आ, इनका टाइम पीरियड याद कर लीजिए, 1952 में स्टैब्लिश हुई थी, ये भी 1952 में स्टैब्लिश हुई थी। ये दोनों बहुत पूछी जाती हैं। अब देखिए पंचायत के बारे में बात कर लेते हैं कि कैसे पंचायत सिस्टम आया। देखिए फेब 1957 में भारत सरकार ने एक हाई लेवल कमेटी की नियुक्ति की थी और उसका नाम था बलवंत मेहता कमेटी। कौन सी थी? बलवंत मेहता कमेटी, ठीक है। नवंबर 1957 में उन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट की थी और उन्होंने ये कहा था कि जो हमारी पंचायत राज समिति है या पंचायती जो सिस्टम है उसको कितना कर देना चाहिए, 3 स्टेज, ठीक है। अब 1958 में बलवंत की रिकमेंडेशंस एनडीसी ने एक्सेप्ट कर ली थी। फिर टू दो अक्टूबर 1959 को राजस्थान में, कहाँ पर? राजस्थान के नागौर डिस्ट्रिक्ट में पहली पंचायती शुरू की गई, पंचायती राज वहाँ पे शुरू किया गया। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, सबसे पहले पंचायती राज कहाँ शुरू किया गया? तो राजस्थान के नागौर में शुरू किया गया 2 अक्टूबर 1959 को, ठीक है। 1977 में पहली बार कांग्रेस की सरकार बनी थी, वहाँ जोड़ तोड़ की सरकार बनी थी, जनता पार्टी की सरकार। और लेकिन 1977 में एक और हाई लेवल कमेटी की नियुक्ति की गई और उस कमेटी का नाम था अशोक मेहता। पहले थी बलवंत मेहता, अब आई अशोक मेहता 1977 में। और इस कमेटी में ये कहा गया कि जो पंचायती राज जो हमारा 3 स्टेज चल रहा है उसको 2 स्टेज पर कर दिया जाए। लेकिन तभी सरकार गिर गई तो ये काम नहीं हो पाया। फिर 1992 में, उस समय नरसिंहा राव की गवर्नमेंट थी, तब ये अमेंडमेंट पारित किया गया। कौन सा? सेवन सेवन सेवेंटी थ्री अमेंडमेंट एक्ट यहाँ पे पारित किया गया और इस पंचायती राज को फिर 11वीं अनुसूची में जोड़ दिया गया था, ठीक है। 11 शेड्यूल में इसको इंक्लूड कर लिया गया था और पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दे दिया गया था, ठीक है। तो अब इन शॉर्ट आप कर लीजिए, 8वीं अनुसूची जो है उसमें आठवीं आठ अनुसूची थी, उसके बाद 4 अनुसूची और जोड़ी गई। एक थी 9th, फिर थी हमारी 10th, फिर थी हमारी 11th और फिर थी हमारी 12th, ठीक है। ये अनुसूची जोड़ी गई। अब ये सबके बारे में कमेंट करिए कि 9th किससे रिलेटेड है, 11th 10th किससे है, 11th किससे है एंड 12th किससे है। 10th मैंने कल डिस्कस करी थी, 9 अभी डिस्कस करी है, 11 12 भी आप जल्दी बताइए, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, अभी तो बहुत सारी चीजें हैं, अगर देखते हैं। देखिए एक और चीज याद रखिए, फोर्थ टायर पंचायती राज कहाँ पर है? एकमात्र ऐसा राज्य है जहाँ पे चार टायर में यानी कि चार लेवल में हमारा पंचायती राज सिस्टम है। कौन सा है? वो है हमारा वेस्ट बंगाल। यहाँ पे चार टायर में, वैसे हमारे तीन होती हैं। कौन कौन सी ये तीन होती हैं? पहले होती है ग्राम पंचायत, फिर होती है ग्राम समिति, फिर होती है जिला परिषद। इस तरह से होती हैं, ठीक है। और आपको ये पता होगा जो शहर का डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है वो जिला के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन कहलाते हैं। और इस पंचायती राज में कोटा फिक्स किया गया था, जैसे कि 15% किसके लिए रखा गया था? एससी के लिए, और साढ़े सात परसेंट किसके लिए रखा गया था? एसटी के लिए, और महिलाओं के लिए एक तिहाई यानी कि हम तैंतीस परसेंट भी बोल सकते हैं, ये महिलाओं के लिए रखा गया था, मतलब फिक्स की गई थी सीट, ठीक है। इसके अलावा आपको ये पता होगा कि पंचायती कितने मामलों में कानून बना सकती है, यानी कि पंचायत जो थी उनको कितने मामलों में कानून बनाने का अधिकार दिया गया, तो वो थे 29 सब्जेक्ट्स उनको दिए गए थे जिसके पर वो अपना कानून बना सकती हैं। और ये किसमें बताया गया है? ये इलेवेंथ शेड्यूल के अंदर बताया गया है, ठीक है। अब ये बताइए, ये पूछा जाता है जो मिनिमम एज है किसकी, एमएलए की, वो कितनी होती है बताइए? वो है 25 इयर्स। कितनी है? 25 इयर्स, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अब चलिए पंचायती ये खत्म हो गया, कुछ और मैं आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बता देती हूँ, हो सकता है पूछ लिए जाएं। देखिए, जो जिंदा जिंदा पीर किसको कहा जाता था? जिंदा पीर, या फिर अगर हम बात करें तो लिविंग संत किसको कहा जाता था? ये कहा जाता था औरंगजेब को, ठीक है। बीएचयू की स्थापना किसने की बताइए? मदन मोहन मालवीय जी ने, मदन मोहन मालवीय जी ने की बीएचयू की स्थापना। फिर है होम रूल लीग कब स्टैब्लिश हुई थी बताइए, कब फॉर्म की गई थी होम रूल लीग? ये की गई थी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में। बताइए फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का टाइम पीरियड क्या था, जल्दी से कमेंट करिए। डायर्ची गवर्नमेंट बताइए, डायर्ची गवर्नमेंट का मतलब क्या होता है? कल मैंने ये आपके साथ डिस्कस किया था पॉइंट।
डायर्ची गवर्नमेंट। डायर्ची गवर्नमेंट का मतलब होता है डबल गवर्नमेंट, ठीक है। जैसे कि मैंने कल आपको बताया था मुस्लिम एक्ट और इंडियन एक्ट दोनों साथ साथ चलेंगे, ठीक है। अब है जब टॉप सोइल से सब सोइल में ट्रांसफर होते हैं मिनरल्स तो उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है लीचिंग। क्या कहा जाएगा? लीचिंग। मैनचेस्टर ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? कोयम्बटूर को। और सबसे लॉन्गेस्ट, क्या लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन बताइए कौन सी है? Longest coast line in India, तो वो है हमारी गुजरात, ठीक है। डेनमार्क की कैपिटल क्या है? कोपेनगन, कोपेनगन है। और सीएजी का अपॉइंटमेंट बताइए क्या है, कितने टाइम पीरियड के लिए होता है? देखिए सीएजी का जो अपॉइंटमेंट है वो छः साल और पैंसठ साल, यानी कि छः साल या तो वो पहले कर लें या फिर उनकी एज पैंसठ हो जाए, जो भी पहले होगा वो उस पर रिटायर हो जाएंगे, ठीक है। अब ये बताइए जितनी भी ऑल इंडिया सर्विसेज होती हैं उनका अपॉइंटमेंट किसके द्वारा किया जाता है? ऑल इंडिया सर्विसेज उनका किया जाएगा प्रेसिडेंट के द्वारा, ठीक है। अब कुछ हेडक्वार्टर्स और याद कर लीजिए, मैं बता देती हूँ आपको जल्दी जल्दी। जैसे कि एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? फिलीपींस में, ठीक है। फिर आता है सार्क। सार्क का हेडक्वार्टर भी आपके एग्जाम में बहुत पूछा जाता है और आप कॉमर्स स्टूडेंट है तो हो सकता है आपके एग्जाम में बहुत पूछा जाए, क्योंकि जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस सब्जेक्ट वाइज बहुत पूछे जाते हैं। जैसे कि अगर आप कॉमर्स स्टूडेंट है तो कॉमर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत आएंगे। तो सार्क का है काठमांडू। आईएमएफ का बताइए जल्दी से कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी में है आईएमएफ का हेडक्वार्टर। डब्ल्यूटीओ का बताइए, डब्ल्यूटीओ का जेनेवा में है, ठीक है। अच्छा ये बताइए जो क्वांटम थ्योरी है, क्वांटम थ्योरी ये किसने दी थी? पढ़ा होगा आपने क्वांटम थ्योरी, ये दी थी मैक्स प्लांक ने, ठीक है। क्वांटम थ्योरी किसने दी है? मैक्स प्लांक ने। और भी बहुत सारे अभी पॉइंट रह गए हैं, चलिए एक दो और कर लेते हैं। बताइए इंडियन नेपोलियन जो है वो किसे कहा जाता था? इंडियन नेपोलियन समुद्रगुप्त को, ठीक है। फिर है इन पार्लियामेंट एक कमेटी अपॉइंट की जाती है स्पेसिफिक पर्पस के लिए, तो उसको क्या बोलते हैं? एक यानी कि कोई भी कमेटी जो स्पेसिफिक पर्पस के लिए अपॉइंट की जा रही है पार्लियामेंट के अंदर, उसको बोलते हैं।
एडहॉक कमेटी, ठीक है। अब देखिए कुछ स्टील प्लांट्स हैं, उनको नोट कर लीजिए। Bhilai steel plant Chhattisgarh, short में लिख देती हूँ। बोकारो स्टील प्लांट कहाँ पर है? झारखंड में। राउरकेला स्टील प्लांट कहाँ पर है? उड़ीसा में, ठीक है। दुर्गापुर स्टील प्लांट कहाँ पर है? वेस्ट बंगाल में, ठीक है। और फर्स्ट टाइम जो इमरजेंसी डिक्लेयर की गई थी वो की गई थी अक्टूबर 1962 में, जब इंडिया और चाइना का वॉर हुआ था, इंडिया चाइना वॉर हुआ था। सेकंड इमरजेंसी डिक्लेयर की गई थी दिसंबर 1971 में, जब इंडिया और पाकिस्तान वॉर हुआ था। थर्ड इमरजेंसी थी जो की थी जून 1975 में। ये बताइए ये, ये क्यों की गई थी, इसका आपको बताना है, ठीक है। और राज्यसभा का पदेन सभापति आपको पता है कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है। उपराष्ट्रपति का पद जो होता है वो किस अनुच्छेद में बताया गया है? तो अनुच्छेद 63 में उसको बताया गया है। मंत्री परिषद का जो प्रधान होता है वो कौन कहलाता है? प्रधानमंत्री होता है। और नीति आयोग यानी कि प्लानिंग कमीशन जो है वो हमारा कब बना? तो वो बना फर्स्ट जैन 2015 को, ठीक है। लोकसभा का गठन कब हुआ था? 6 मई 1952 को, ठीक है। तो यहीं तक रखते हैं आज के क्वेश्चंस, अभी बहुत क्वेश्चंस रह गए हैं, डिस्कस कर लेंगे चलिए थर्ड पार्ट में। और मैं सोच रही हूँ इसी तरह से हम एक बार कॉमर्स भी डिस्कस कर लें, जिससे आपके कॉमर्स के भी जो पॉइंट्स हैं, डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएं या फिर आपका रिवीजन हो जाए। वीडियो कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताइएगा, अपने फ्रेंड्स से शेयर कीजिएगा। किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो आप यहाँ पे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, या फिर आप टेलीग्राम ग्रुप पर मुझे ग्रुप पर या फिर मुझे पर्सनली भी मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।